आथी बौड परिक्षा 2023 का जो प्रेपर होने वाला है उसमें आपकी एक दोजार तेइस का प्रेपर आएगा गनीद का वो इसी प्रिकार का रहने वाला है तो आए इसमें हम गनीद के आपके सभी प्रस्न दिये गए उन आप जाके जएक सकते हैं प्ले लिस्ट में आट्वी क्लास बोर्ड प्रिक्स दुज़ाइस के नाम से प्ले लिस्ट उसमें बिल जाएंगे तो यह आपके गणित का प्रेपर आपके इसी प्रकार का आएगा आप जो प्रस्नों को ज़रूर है जो हल करना तायम जो मिलगा आपको डायी गनता का समय मिलगा और असी नंबर कापके पैपर आएगा और यह गणित विस्ट का प्रयपर है सबसे पहला प्रसéta मिए इसमें आपके छे प्रस्न च ह्पीशशु आएंगे वस्तुर प्रस्न आएंगे वह यह च्छे प्रकार्स आएं old आगें तो या तो उसको एक के बटा में लिख लेंगे अकिली सिंझ्क्या होगी तो या वी मरवटा में तो यह संक्या एक के बटा में लेंगे लिए प्टतिलों के लिए यह अइच्पर आजाँ यहां पे सः यह तुद्प होआ आपका नन पूछे तो उसमें उल्टा करते हैं उसमें प्लस का माइनश करदेते माइनश का प्लस कर देते दूसरा प्रसंदे को कि नो इसका आप को घ्याद करना है तो नोगा ज्याद करने के factor को दोनो को तीन बार गुणा करेंग dressed का गन मतलब क्या होता है, नो को तीन बार गुना करना, नो इंटू नो इंटू नो तो यह नो नो का 9 कि ऊ नव होता है, 221 होत के नो का पास 9 बार बुeleri Hubira करने क्यों नो का पाड़ होता का 1-2 लो ह से गुना करें तो नो का पाड़ बार बो लो 9, वाला उततर है तो शुम्म क्या पर देंगे या पर देंगे इसी प्रकार से आपको वर्ग हमें हम दो दो बार गोना करते तो आप कमेंट करकि बताने कि kya हुता है9 को व्रग क्या होता है कयम ये तीसरा एक असर हो जाएगा अगे अग्ला परसन देखते हajcie मिशमेंगरा प्रसन संकेट चाहल यह कि पांच किलोग्राम शक्र का पांस में हैं 15 रूपे औरंको आप को कहें। कि 1 पेंका मुल्य कितना होगा तो हम क्या करेंगे इस 15 में 3 बाय दे देंगे तो 3 कपाड भलेंगे 15 में पांस बाद pribor में आगा तो 1 पेंका मुल्य कितना आ जाएगा 5 रूपे अजाएगा इसी कार से पांच का मुल से रखा हैं 240 अब को डुक करना है एक का तो एक का ज्याद करने के लिए से 240 में पांच का बाग देंगे वे पांच का बाग देंगे तो 240 में 2 चौक 20 होते हैं wanna चोग 20 मैनस करेंगे तो यह यहांपे 4 बचएंगे उपर से उतरेगा 0, 40 हो जाएगा 5 का पारा बोलेंगी 40 कितनी बार में आगे 5, 40 हा जाएगा तो ये 40 में से 40 गया तो 0 तो अपना आंसर आजाएगा 40 और रुपई ये 48 रुपई ये तो इसका आंसर आपके फर्स्ट हो जाएगा 48 रुपई अवाला उत्र अपना सही वजएगा ये अगर उल्टा पूशता आपको कि एक पेन का मुल्य पांच रुपई है एक पेन का मुल्य पांच रुपई है और आपको पूशे कि 15 पेन का मुल्य ग्याद करो तो 15 पेन का मुल्य ग्याद करने के लिए हम 5 को से गुणा करके इसका और निकालते हैं ठीक है आप कुमेंट करके बताने देकि एक पें का मुली पांस रूपे हैं तो 15 मिल्ली कितने रुपे होगा इसका उत्राप मुझे कमेंट गए विंजक हैं द्वी पधी का मतलब दिनके बीच में 1 प्लस माइनस होता है उसको द्वी पधी कहते है तो देखो यह एक पधी है यह तीन पदी है इसमें तीन निम्बर बहो जाएगा बही अपना द्वीपदी यह बाकी जी द्वीपदी नहीं इसका आंसर क्या लिखेंगे हम बह वाला उतर लिखेंगे इसमें आपको पता चल गया होगा हमने पांच प्लस क्यों नहीं लिखा क्या एक पदी यह जोड़ 7x हो जाएगा अगला प्रस्त है एक ट्री पूस्ले परिक्षा में मान लो कि वह बहुत बूज का नाम बताए जिसके अंतर कौन का योग और 12 कौन का योग बराबर होता है तो उसका नाम क्या लेकिंगे हम चट्रबूज लिखेंगे तो इसका उतर लेकिए हम सह और 3 बूज गिरी के तिनों कौनों को अधिक केते हैं एक्सो छी से कम और न Lucky से जद्धा और Mong coping कि this को सरल कोन केते हैं स्टेट लाइन केट इसको और आप कमेंड करना कि ऐसा कोन जिसका मान नबे डिगरी से कम हो नबे डिगरी से कम हो तो उसको क्या कहते है इसका उत्र कमेंड करके बताने तो इसका अंसर क्या लिखेंगे हम 306 लिखेंगे तो ये आपको छे सवाल इस प्रकार से कर लेने जिसे सवाल आएंगे आपके छे नमर के एक एक नमर का छे सवाल आएगा वो एक एक नमर का आएगा और छे सवाल आपको इस प्रकार से हल करके उनके उत्तर आपको एक साथ अ यानिकी पांस दोनी दस नमबर का आपका ये खंडब्ब हो जाएगा ठीकि दूसरा खंड जोगा आपके दस नमबर का वाएगा और दो दो नमर के पांच पुछे जाएंगे और सभी प्रस्ण आपको करना अनिवर हैं तो ये सात वा प्रस्ण करके देख लेते हैं वह सबसे छोटी संख्या ग्याद कीजिए जिससे संख्या दोसों को गुणा करने पर एक पूर्ण गन संख्या प्राप्त हो जाए तो आप सबी को पता होना चाहिए गन ग्याद करने के लिए ये उसके जोड़े कितने के बनाते हैं हम तिन तिन संख्या के जोड़े बनाते है जिससे दो का गन गयाद करने के लिए दो का तीन बार गुना किया चार का गन गयाद करने के लिए चार को तीन बार गुना किया पांस का गन गयाद करने के लिए पांस को तीन बार गुना किया वैसे गनमूल गयाद करने के लिए वापस जोड़े बनाएंगे तो तीन-तीन के जोड़े उसमें बनाएंगे तो जो भी संख्या कम पढ़ती होगी उसको हम उससे गुना कर देंगे जिसका जोड़ा पूरा नहीं होता होगा उसको सेम संख्या से हम गुना करके उसको हम वो संख्या ग्यात कर लेंगे तो अब हमसको वह संखिया ग्यात कर लेते हैं जिससे दोसो को गुना करेंगे और वह पून गन संखिया बन जाएगी तो उसकी लिए हम क्या करेंगे यहाएपे इससे दोसो कर लेते हैं 200 के अबाजी गुनानख्ण करने के लिए सबसे पहले उपर लिखेंगे इदर 200, 200 के लाश्ट में 0 है तो इसमें 2 का बाग जाएगा, तो 2 का बाग पहले देंगे, 2 का बाग 200 में 100 बार जाएगा, फिर 100 में 2 का बाग चला जाएगा, वो जाएगा आपके 50 बार, और 50 में फिर 2 का बाग चला जाएगा, वो 25 बार तीन का तो पांच और दो साथ होते तीन का बाग भी नहीं जाएगा फिर किसका बाग देतों फिर हम पांच का बाग देंगे जो पांच का बाग 25 में कितने बार जाएगा पांच बार जाएगा और पांच में फिर पांच का बाग एक बार जाएगा यहाँ पर देखो इस दोसों के जो गुनन खन की है हमने वो दो इंटू दो इंटू दो इंटू पांच इंटू पांच बने यहाँ पर यह तीन का तो जोड़ा बन रहा है लेकिन पांच का पूरा है जो तीन तीन सिंक्या का जोड़ा नहीं बन रहा है इसलिए हम किसे गुना करेंगे इसलिए हम दोसों को यहां पूरा जोड़ा करने के लिए इस पांच का पूरा जोड़ा करने के लिए इसको किसे गुना करेंगे दोसों को पांच से गुना करेंगे किसे गुना करेंगे दोसों को पांच से गुना करेंगे इस प्रकार से आपको लिखेंगे समझ में गया हूगा ये तो इसका ँटर पूरा नहीं बन रहा है तो यह 3 को पूरा करने लिए हमने 5 से गुना करेंगे तो इसका जोडा बन जाएगा दोसों who 5 से गुना करें तो एक हजाए gün पर पिर आपके 10 के गन हो जाएंगे इस प्रकार से आपको इसका बतर जबाना है फिर आपके आठवा स्वाल देखो, आठवा स्वाल है कि आपको गुनन फल जाद करना है, मैनस का आपका चार क्यू है, इसको गुना करना है, आपके साथ पी क्यू से, साथ पी क्यू से गुना करने हैं, तो संग्या संग्या पहले गुना कर लो, मैनस के चार इंटू साथ इं और P और Q किगाथ यह आदा समनों पर गाते जूर जाएगी तो Q in to Q square हो जाएगा तो Q किगाथ गाथ यहांपर लिख लेंगे यहां पर हम Q किगाथ गात दो लिख लेंगे तो मैनिस का ठाइस पिकु किगाथ दो इसका उत्तर आजाएगा फिर आपके बुजाओं की संक्या याद करने एसा जब भी आपके सवाल आए कि बहुज कौन का माप दे दे एक का और सबसे कितनी बुजाएं है तो ऐसा याद करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है आपको सुत्र याद करना है ये बुजाओं की संक्या बराबर 360 बटे एक बहुज कौ का मान आपको यहां पे नीचे भाग देदेना है जो देरे? उसका 306 में भाग देदेना है कि किसी भी बहुत देड़े के सभी बाहर के कौनों का योग 360 ुदिगरी हुता है और एक का कौन हम को दे रिखा है 45 लिगरी तो इस 45 का हम 360 में भाग देखी है तो हमने हैं यहां पर लिखा ही है की यह maんなय पार यह 25 तो हमने लिखा तो कितना या यह इसको भ犯े कुए हमने नो आ हम Kepadis जाएं नो के बारे से यह 25 कर जाएंगे पंच बार Nep LAब्य। है यह आ तुमकित जाएंग हैंगे तो वो नो के चत्रविश कहता है एस्चनिन रहना है याद रखना था है तो 45 दिगरी उता है मिसमें एगला स्वाल कि गरति आ कि आकरती के से पता चलता है लंबा ही और चोड़ा होती है जिस चत्रफुज की लंबाई और चोड़ाई अलग अलग होती है वो आयत होता है आमने सामने की बुजा बराबर होती है प्रते को 90 डिगरी का होता है तो आयत होता है तो हम यहाँ पर लिखेंगे आकरती यान की आयत की लंबाई 9 सेंटीमेटर है यह इसकी लंबाई 9 सेंटी सित्रमकिया दीज करें कोश्टक बंद और सूरी नौー जोड़ेंगी तो दौर को से 16 गुना फोम दुनी 32 cm का आंसर आएगा क्योंकि यह परिमाप है तो हमें यह सेंटीमेटर एक बार लिखना है यह एकर से शत्रफल होता है तो हम फिर इसको सेंटीमेटर का स्क्वाइर लिखते हैं तो इसका परिमाप कितना गया 32 cm का आंसर आगया परिमाप का मतलब कोई अकर्ति व्यक्ति A से चलकर B पर आएगा B से C पर C से D पर D से वापस A पर एक चक्कर काटने में जिनती दूरी तरी करता है वो उसका परिमाफ होता है तो ये इसका परिमाफ आ जाएगा एक चक्कर बराबर उसका परिमाफ होता है फिर आगे सवाल दे रहे हैं 11 वाले दी गया खरती में एक लाल सेब प्राप्त करने की प्राइक्ताइ ग्याद करनी है तो पहले आपको टोटल सेब के बारे में जानकर ही होनी चाहिए कि इस ठेले में कितने सेब है इसमें देखो आर आर वाले लाल सेब है तो ये आर वाला एक, दो, तीन और चार तो हो गए आपके लाल सेब, हमने लिख लिए चार, लाल सेब कितने तो चार है, फिर ये सपेद, ये ग्रीन देख लो, ग्रीन कितने हरे, तो ये वाले ग्रीन है, ग्रीन वाले हो जाएंगी तीन, तो हरे सेब लिखने हमने तीन लिख लाल की प्राइक्ता बराबर अन्यकूल पईनामबते कुल पईनाम अनृकूल का मजलाब इसमें लाल कित्नी लाल 4 है तो 4 उपर लिख लेंilot और कुल 7 है तो ₦ साथ है तो फिर 7 निचे लिख लेंगे यहूज से अतर आ गीज़ी हैं यह इसके अतर हैं आपको 30 बटा साथ लिए इस प्रकार से आपको जियात कर लेना तो ये तेवे आपके प्रस्झिया साथ से लगा करें साथ से लगा की गैरा तक टोटल अपने पंस पर संक 9 कर लिए दो-दो नमर के पांस दोनी 10 नमर का मेंटर या हो गया और जिसे पर नमने उपहर लेना वर्ट आप गुरूप के जो लिंक के उसका मिल जाएगा आपको डिस्क्रूप्स बॉक्स में क्योंकि मैं इसकी पीडियाप आपको वहाँ शेयर कर दूंगा इस पूरे पर कि तो आप उसको वहाँ पे देख लेना पिर अगला प्रस्न आपका यह लगूतरात्मक प्रस आएंगे वो भी चार-चार नमर के चालीश नमर का जो बाग यह वह खंड और से ओसके इसमें माई घ्याओ के प्रस्न पूछे जाएंगे कि तो जो सही है उसके ऊपर आपको निसान लगाना एगलत है तो गलत की उपर निसान लगाना है तो देखो इसमें पहला प्रसन आपके बारवे का पहला है एक संक्या देरिकी तेरा सु चोपन इसमें दो से विबाजित नहीं है यह कह रहा है यह दो से विबाजित नहीं है तो यह तो गलत बात है इसके लाश्ट में देखो यह तेरा सु चोपन है और लाश्ट में एका एक इंक इतना चार है जिस भी संख्या का एका एंक जीरो हो दो हो छार हो छे हो या फिर आठ хоч हो तो उसमें दो का भाग पूरा पूरा जाता है तो यह तो गलत कहरा है यह तो दोसे धुषित हैं तो इसका मतलब यह आसत्य है तो हम क्या लिखेंगे यह आसत्य है इसको हम करेंगे आसत्य है अगला प्रसन देखो यह क्या रही है यह संख्या 9 से विबाजित हैं 9 से भी बजित होने के लिए हम क्या करेंगे संख्या को जोड़ेंगे अंको को अंको की जोड में 9 का बाग जाता है तो उस संख्या में भी 9 का बाग जाएगा जैसे आपको पूछे कि ये सताइस में 9 का बाग जाएगा अग नी जाएगा तो हम इसको जोड़ करके देख लेंगे एक प्लस आठ प्लस नो एक और आठ नो और नो अठारा हो जाएंगे अठारा में नो का बाग जाता है तो एकस और नवा से में अभी नो का बाग जाएगा ऐसे आपको इसमें जोड़ करके देखना है तो 15 28 और पिच्слदार की अंकों को जोड़ेंगे तो 1 5 6 1 5 5 1 5 5 2 6 6 5 5 lub 16 8 – 2 10 7 13 12 12 12 और फ्मीक के ठोटलu कितनी हुआ एक 95 के साथ हैं कि नो के का फाड़ में नोक मनो डुनरीटार नोतिया साथ हैं और नोचो만 क्षतिस आथ है इस सताइन सूर्श्टिस आ रहे इसका मिलब नो का भाग पुरा पुरा नहीं जाता है तो इसमें नो का बाग इसमें पूरी सिंक्या में Mei nor界 नहीं जाएगा तो यह विव्वजित नहीं इसका मतलब यह भी आसके हैं अगला प्रस्वने की यदि कोई सिंक्या रोसै और तीन से विवजित नहीं आईए देख लेते हैं हम देख लेते हैं जैसे अपने पास में संक्या है बारा बारा में दो का बाग जाएगा हाँ क्योंकि बारा के लास्ट में दो है तो इसमें दो का बाग जाएगा तीन का बाग जाएगा इसको जोड करके देखो एक और दो कितने होते हैं तीन होते हैं एक और दो जोड़ेंगे तो तीन हो जाएंगे इसका मतलब तीन इस बारा में तीन का भाग भी जाता है जिस संक्या में जिस संक्या में दो का भाग भी जाता है तीन का भाग भी जाता है उस संक्या में छे का भाग भी जाएगा ये बिल्कुल सही बात है तो इसको हम कहेंगे हाँ ये सत्ते हैं तो ये वाला कत्तन तो सत्ते हैं अगला प्रस्तन है एक सहीं क्या देरिकी है छे प्लस एक्स ये नो का गुनज है गुनज का मतलब है कि ये नो के पाड़े में आता है ये इसमें नो का बाग जाता है तो इसमें छे में एक्स का मान कितना रखेंगे एक्स का हमां दो रखेंगे देखो छे में दो रखो छे में दो जोड़े तो आठ होगा क्या आठ नौ की पाड़े में आते हैं नहीं आते हैं इसका मलब यह असत्य हैं ठीक है तो यहां पर तीन होता तब हम यह कहता है कि हाँ यह नो का गुनस है तो यह भी आपकशते हो जाएक इस परकार से आपको चोता प्रस्त में लिए कि यह सत्य-चत्य नहब्पोर फिर आपके अगला प्रस्त जो है वह वह पार्श द्रश्य वह को द्रशि rapportKS हैं तो यह देखो यह वाले आकर्ति इसमें उपर से देखने पर कैसा लगेगा तो उपर से देखने पर तो यह ऐसी आकर्ति दिखाई देगी तो यह तो हो जाएगा आपका ठीक है उपर से ठीक है और यह जाएगा आपका पार्श यह क्या होगा पार्श हो जाएगा इसी प् के पार्श इस प्रकार से चार नमर का प्रस्निया आपके आ जाएगा नेक्स्ट कुशन फिर आपका एक दे रखा हैं कि 400 वेक्टियों पर किये गए सटक सर्वे के दोरान यतायत नियमों यतायत नियमों का पालन नहीं करने वालों को वरत्चित्र में दरसाए गया हैं सब्सक्राइब का उपयोग नहीं करने वाले 25 परसेंट है जेबरा प्रटी का पाला नहीं करने वाले 15 परसेंट है हेलमेट नहीं लगाने वाले 30 परसेंट है और और लोडिंग वाले जो बार से अधिक शमता से अधिक बार वहन करने वाले इनका परसे समको बताना की कितना है तो यह तो हम जात करलेंगे फिस सो डावला भी आ जाएगा पया तो लिए पारशम्ता वाहनों पर चलनेवाले विक्टियों का पर्तिश्चत जात करना है और एक हेलमेट नहीं लगाने वाले वेक्टियों की संख्या गती सिमा से अधिक गती वहन करने वाले वेक्टियों की संख्या से कितनी अधिक हैं तो यह आपको बताना है तो यह भी निकाल लेते हैं सबसे पहले यह अधिक बारक्षमता वाले को निकालते हैं और लोडिंग वाले को तो यह यहां अधिग बहरक्श्मता भया तो इससे पहले किया करेंगे कि इंस फिको जोडेंगे दस प्लस पतकी प्लस 15 पन्दा प्लस वी थी 30 इन куда एंगे 10 फ्लस पत्ची According पंदरा प्लस तीस नहीं हो के उर पिनर क्ला को सब्सक्राइब में 40 ko 50 tous प्लसमें 10 यह यह होजाएगा 50 और 10 30 कितना हो जाएगा 80 परसंत हो जाएगा तो बचा हुआ गयाद करने के लिए हम क्या करेंगे इस में से 100 अश्मीक हम 80 को गटा लेंगे जो कितना ओजाएगा आपका 20 परतिश्याद आजाएगा इस परकार हेलमेट नहीं लगाने वाले कितने हैं हेलमेट नहीं लगाने वाले आपके 30 परसेंट है और यह और लोडिंग वाले कितने हैं यह आपके 20 परसेंट अधिक इतने आपके अधिक हो जाएंगा आपके 10 परसेंट तो अंतर कितने का रहा है इसमें अंतर जो आ रहा है वह आपका 10% का रहा है ठीक है 30-20 बराबर यह जाएगा आपका 10% 10% मतलब कितनी अधी के तो वो अधी सेंगे जाद करने के लिए हम क्या करेंगे 400 का 10% जाद कर लेंगे तो यहांपर हम निकाल लेंगे 400 का 10% 400 का 10% तो यह हो जाएगा आपका 400 इन्टू का की जगा 10 इन्टू 10 और बटे में 100 आजाएगा 2-0 से 400 की 2-0 कर जाएगे और 4 को 10 से गुना करके इसका उतर लिख लेंगे कितना उतर आजाएगा 40 वेक्ति तो हेलमेट नहीं लगाने वाले वेक्तियों की संख्या गती सिमा से अधिक गती करने वाले वालनों की संख्या से 40 वेक्ति अधिक हैं ये इसका अंसर आजाएगा फिर आपको इस 15 सवाल में समानतर चत्रबुज के वारे में थोड़ी से जानकारी होनी चाहिए समानतर चत्रबुज में आमने सामने के कौन बराबर होते हैं जैसे ये ए वाला जो कौन है ये सी वाले कौन के बराबर होता है ये डी वाला कौन इस बी वाले कौन के बराबर होता है एक बात ये याद कर लेनी है दूसरा है कि आमने सामने की बुजा बराबर होती है यह A B जो बुजा है वो इस C D बुजा के बराबर आती है और यह A D बुजा इस B C बुजा के बराबर आती है इस परकार से यह भी आपको याद कर लेना है इसके जो विकन होते हैं वो समध्वी बज़ए होते हैं विकन दो बराबर भाग में बढ़ते हैं यानिकि या 20 में जो लाइन है वो इधर O A और O C बराबर है O A बराबर क्या होता है O C होता है तो ये भी आपको याद के लाना इसी प्रकार से O D बराबर O B हो जाएगा इसके विकन होते समधी बराबर होते हैं और दो लगातार कॉनों की जो जोड होती है वो X OC डिगरी के बराबर होती है यहां की कौन A और कौन B को जोड़ेंगे कौन A प्लस कौन B को जोड़ेंगे तो वो समधी पूरख होते हैं X OC डिगरी के बराबर आते हैं तो इसका भी उतर हम लिख लेंगे सबी देखो A D पूछा गया है ये A D ये रहा A D ये वाले बूजा किसके बराबर होगी फिर ये इसके बराबर होगी ये BC के बराबर होगी उसका उतर लिखेंगे मैं यह पे BC ये लिखा हुआ है BC इसमें BC कर देंगे कौन D C B कौन D C B ये रहा कौन D C B ये DC B ये वाला कौन ये वाला कौन आपका D A B या B A D के बराबर होगा तो ये B A D के बराबर आजएगा B A D तो इसको हम लिखेंगे कौन B A D के बराबर आएगा फिर आपको O C पुछाएं तो ये O C ये O C की के बराबर होगा इस O A के बराबर आएगा तो O C O A के बराबर आजएगा ओ, A, K, बभ़ आईगा फिर कौन D, A, B कौन D, A, B यह कौन D, A, B यह वला कौन और कौन C, D, A कौन C, D, A इन दोनकी कौन की जोड पूछी है कौन D प्लस कौन A पूछे हैं लगातार है तो लगातार की जोड एकसोफी डिग्री होती है कौन लिवरे लगाता है तो इनकी जोड हो जाएगी 180 डिगरी तो इसका उतर कितना लिखेंगे इसका उतर लिखेंगे हम 180 डिगरी आप कमेंट करके बताने कि इस वाले आकरते हैं यह जो चत्रबुजें समानता चत्रबुज इसके चारो कौनों की जोड कितनी होती है इसका उ तो यह उने कितने तीन प्रस्थन कर लें आप सत्रों कुशन देखेंगे आपको एक सोला से लगा कि एक इस तक के प्रस्थन करने जो की चार चार नमर के होंगे चार इंटू ठीक है आगे के प्रस्थन आपके तो सबसे पहले यह दे रखा है सोला नमर कुशन एक वर्गा कार खेत का ख्शेतर फल दे रखा है तेईस जीरो चार वर्ग मीटर इस वर्गा कार खेत के आपको बुझा गयात करनी है तो आपको वर्गमूल निकालना आना चाहिए तो अपन देख लेते हैं इसको वर्गा कार खेत का ख्शेतर फल कितना दे तो यह देर्ख आपको वर्गाकार खेत का क्षित्रफल कितना देर्ख एंगे एक शित्रफल लिए और यह भी दिर खित्र फाली है तो इसको बराबर लिखेंगे 304 के बराबर अब हम क्या करेंगे इस बुजा का स्कॉइर अगे तो square आटाने के लिए इदर under root लगाना पड़ेगा तो बुजा बराबर कितना आजाएगा ये बुजा बराबर आजाएगा आपका under root 23, 0, 4 अब आपको 23, 0, 4 के वर्ग मुल ग्याद करने पड़ेंगे हम इसको आपको गुननखन करके बता देते हैं इदर हम साइड में इदर गुननखन करें आप देखना ये इस वाले साइड में तो हम 23, 0, 4 के इदर गुननखन करके इसका वर्ग मुल लिका लेंगे तो ये आजाएगा आपका 23, 0, 4 में 2 का बाग देंगे 2 में 2 का एक बार 3 में एक बार 10 में 5 बार और ये 2 बार चला जाएगा फिर 2 का बाग देंगे 5, 7 और 6 बार फिर 2 का बाग देंगे ये जाएगा 2 बार जाएगा फिर 8 बार जाएगा और फिर 8 बार जाएगा फिर 2 का बाग देंगे 144 बार जाएगा फिर आगे 2 का बाग देंगे वो 74 तू बार जाएगा यानिकी 72 बार दो का बाग देंगे तो 36 बार जाएगा फिर दो का बाग देंगे 18 बार फिर 18 में 2 का 9 बार अब 9 में 2 का नहीं जाता तो 3 का देंगे 3 बार 3 में 3 का 1 बार बाग तब तक देते रहना है जब तक की एक नहीं आ जाए अब इसको आपको दो दो सिंख्या के जोड़े के रूप में एक एक बार लिख लेना है तो इसको जब लिखेंगे तो ये दो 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 और दो और तीन इसको एक बार लिखेंगे इसके अंदर से बाहर निकालेंगे तो हम इसको डायरेक्टि आपको लिखके बता रहे हैं पर एक बार तो लो ये दो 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 चार बार दो लिखेंगे दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन आजाएगा एक बार अब इन सब को गुटा कर देना है तो दोडोनी 4 हो जाएगा इन्टु दोडोनी 4 इन्टु 3 जाएगा तो यह अगए उतर आएगा इसका यह 4 चोग 16 होते है 16 को 3 से गुटा करेंगे 32 जफी जफ 10 48 इसका आंसर आ जाएगा और यह मीटर है तो फिर 48 मीटर इसका उत्र लिख लेंगे ठीक इसका उत्र कितना लिखेंगे 48 मीटर इस प्रकार से इस वाले सवाल को यहां पर हल कर लेना मेरे यह जगा कम थी तो मैंने यह पर इसको डारेक्ट आपको बता दिया बाकि एक बार इस पूरी संक्या को इस अंडरूट के नीचे लिखे इसमें से हम एक एक बार लिखे करते हैं तो यह आपको इस परकार से कर लेना है अगला सवाले गातांग नियम का उप्योग करते हुए आपको निमन का मान गयात करना है तो इनका मान गयात कर लेते हैं तो इससे पहले आपको थोड़ी सी जान करें होनी चाहिए कि किसी भी संक्या की गात अगर जिरो हो तो उसका उत्तर कितना आता है एक आता है किसी भी संक्या की गात जिरो है तो उसका उत्तर एक आएगा तो यहां पर हम क्या करेंगे यह तीन की गाट जीरो तो उसको हम एक लिखेंगे और चार की गाट जीरो तो उसको भी हम एक लिखेंगे पास की गाट जीरो तो उसको भी हम एक लिखेंगे और उपर है माइनस का एक गाट इसकी माइनस एक है तो पहले इन सब का जोड़ कर लेते हैं तो एक दो और एक तीन हो जाएगा तीन की गात माइनस एक जब माइनस एक है तो उसको हम एक के बटा में लिख सकते हैं तो यह हो जाएगा एक बटा तीन यह इसका अंसर आजाएगा यहाँ गात दो होती तो हम एक बटा तीन की गात दो लिख लेते हैं यह एक गाते इसलिए इसको हम एक बार लिखेंगे इसी प्रकार से आपको अगला सवाल करना है यह इसमें गात की गात में बाग लग रहा है तो इसमें बाग लगा देना है आदार समनों पर बाग में गातें गटती हैं और गुण minus 3 कर देंगे до grand 3 कि दो बच्दे आञें और 5 में से 3 घ्यां तो दो बच्देंगे अब भा। इसको हम ह़ल लेंगे 2 की गारथ 2 बीड़ और 3 की गारथ चाल होती है और 3 की गार्थ 2 भी कितनी होती है नु हो जाएगी ये ‒ इसका अंसर है आगा आपके चार बटे नो और भी आपके किसी सवाल में समश्य हो तो आप मुझे वाटसब पर मेसेज कर जाएना हम आपको वाँ पर सॉल करके बता देंगे अगला प्रस्म देखो परदसीत संख्याएं तीन बटा दो और तीन और तीन बटा पांच हम क्या करेंगे इन सभी की यह उपर जो इसको दस से गुना कर लेंगे इसको भी दस से गुना कर देंगे इसको भी दस से गुना कर लेंगे तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा बीस बटा तीन और इधर कितना हो जाएगा यह होजाएगा आपका 30 बटा 5 ठीकिए इसमें आपने यह कर लिया तो अब इसको हम लिख लेंगे आपे तो यह होजाएगा 20 बटा 20 के बाद मैं यह पर लेंगे 21 बटा 3 फिर 22 बटा 3 24 बटा 3 कुछ भी लिख लो 30 तक ठीक है इधर पांस भी कर सकते हैं और यह जागा आपका 25 बटा 3 ठीक है इस प्रकार से इसको हल कर लेंगे अगला स्वाल आपके 19 वा स्वाले राम ने 10,000 रुपे दो वर्ष के लिए 10% ब्याज की दर्शे चक्रवर्ती ब्याज की शहर्थ पर उदार लिए यदि दन सरल ब्याज पर लिया जाता तो दोनों ब्याज में कितना अंतर होता यानि कि इस सवाल में आपको सरल ब्याज भी ग्यात करना पड़ेगा इस सवाल में आपको मूल ये चक्रवर्ती ब्याज भी ग्यात करना पड़ेगा फिर चक्रवर्ती ब्याज में से सरल ब्याज को गटाना और वो तर आपको निकालना है सबसे पहला हम इसमें शरल व्यास कने हैं जी रेका सवाल में 10.000 रूपे समय दो वर्स और 10% यह लिछ लिए पहले गात करने धो सरल व्यास कने का सूत्र होता है में 눌러 गवाण मां लिक लदा तो सब भी का मां लिख लिए मां लिख लिए. 10,000 रुपे समय दो वर्स और 10 परतिशत बटे में 100 वेसे को से लिक लिए अब इसको हम आगे सोल करते हैं आगे सोल करने के लिए इस दो जिरो से इस दो जिरो को काड़ देते हैं यहां क्या बचेगा यहां बचेगा आपका सो इंटुद रोइंट दो को से गुणा़ के तो विस बच जाएगा तो यह उत्तर कितना जाएगा आपका 2000 रुपए है तो सरल ब्याज आगे आप मारे पास में सरल ब्याज बराबर 2000 रुपई अब आपको इसी सवाल में वापस ये चक्रवरती ब्याज भी ग्याद करना है तो चक्रवरती ब्याज का सुत्र लिखेंगे हम यह पर फिर उसका चक्रवरती ब्याज भी ग्याद कर लेंगे तो चक्रवर्ति ब्याज का सुत्र क्या होता है वो हम यहाँ पर आपको लिखके बता देते हैं तो हमने यह पर चक्रवर्ति ब्याज का सुत्र लिखा चक्रवर्ति ब्याज बराबर मूलदन कोश्टक वन प्लस दर बटा सो की गाज समय माइनस मूलदन ये इसका सुतर होता है चक्रवति भ्यास याद करने के लिए मूलदन लिखेंगे हम दस अजार दर लिखेंगे आपे दस और समय कितना है उपर दो वर्स और बटे में सो माइनस मूलदन दस अजार अब हम आपको पहले ये कोस्टक को हल करना पड़ेगा तो पहले इस कोस्टक को हल कर लेते है कोस्टक हल करने के लिए 51 प्लिसग प्लिस100 अचो यह सो है जाएगा तो सो कह–सो लिखेंगे यह सो कुछो झाएगा प्लस यह जाएका सो का बाग सो में एक बार एक को दस से गुना करेंगे तो दस तो यह सो और दस में इसको डायरेक्टी जोड के 110 लिख रहा हूँ यहाँ पर ठीक इसकी गात कितने हो जाएगी दो तो मैं इसको डायरेक्टी जोड के कितना लिख रहा हूँ 110 लिख रहा हूं ठीक इसका हमने लिख लिख ले 110 माइनस यह लिखेंगे 10,000 देखो यहां पर 15 होता है तो हम डायरेक्टी इसको 115 बटे 100 लिख लेते हैं आप भी इसको डायरेक्ट यहां पर कर सकते हैं फिर इसको हम आगे करेंगे तो यह आजाएगा आपका 10,000 इंटू यह दो बार लिखना पड़ेगा ठीक है एक जिरो से एक जिरो कट जाएगा तो यह जाएगा 11 बटे 10 इंटू 11 बटे 10 और मैनस में फिर चाली रहें यह 10,000 रुपे अब यह मैनस वाले से जिरो से यह वाले नहीं कर से गुना वाले जिरो से इसको काट लेंगे तो इसके दो जि क्या बचेगी 100 इंटू 11 को 11 से गुना करना है 11 इंटू 11 और मैनस में 10,000 को गटा लेना है 11 को 11 से गुना करेंगे तो यह जाएगा आपका 121 ठीक है 121 को 2 0 लगा दो तो यह जाएगा आपका 12100 और मैनस में 10,000 गटा लेंगे तो 12100 में से 10,000 को गटाएंगे तो यह जाएग आपका दो हजार सो रुपे एक्किस सो रुपे आपका ब्याज आ जाएगा यह क्या है आपका चक्रवर्ती ब्याज यह कह रहा है ठीक है यह सरल ब्याज कितना है दो हजार रुपे चक्रवर्ती ब्याज कितना है एक्किस सो रुपे कितना ज्यादा है सो रुपे ज्यादा है यह के रहे हैं कि अधि वह दन सरल ब्याज पर लेता तो दोनों ब्याज में कितना अंतर होता है तो अंतर ग्याद करने के लिए यहां पर हम अंतर निकालेंगे यहां पर आपको यहां पर अंतर निकाल के बद़ देता है तो अंतर ग्याद करने के लिए यह हो जाएगा औरती ब्यास हमेशा ज़्यादा आता है तो सरल ब्यास कम रहे गा और चक्रवरती ब्यास ज़्यादा रहे गा कि पूरे सवाल की पीडियो जोंन 150 ब्लेकर डाल दोंगा उइस ठीक है और पूरी गनिता आपको इसी प्रकार से सम author करेंगे आप तो चैनल को सबस्क्राइब करेंडा और अपने बागी दोस्तों के साथ में भी वीडियो को शेर करेंगे अपने क्लास के बागी दोस्तों के साथ में अगला स्वाल देख़ोगा इसमें 20 नंबर दो संक्याओं का कि दूसरी संक्या पता होगी, तभी तो हम पहले ग्याद कर पाएंगे, इसमें, दूसरी संक्या को मान लेंगे, X, यहाँ लाइन लिखेंगे, माना की, दूसरी संक्या, X, दूसरी प्रस्टानुसार दे रहे हैं परस्टानुसार की आप? 거지 यह DENNIS वैंसे नेय सकने का है यह जो चोटर किने हो जाएंगे को हैं इसनती कीतने हो जांगे दो एक संथा जाएंगे तो पूर आपको पंदरा निका यह जोड़कर को अपे दियुसार किन schema कर देना है प्लस में और बारावर में कितना है पिचानवे आ जाएगा अब आपको दो एकस कमान गयाद करना है तो पंदरा को इधर ले जाओ तो पिचानवे ये प्लस के पंदरा इधर आएंगी तो मैनस के पंदरा आ जाएगा तो पिचानवे में से पंदरा को मैनस कर दो कि सेंगे तो दो एक्स बराबर बस जाएगा पांस में से पांस गए तो जीरो और नो में सो एक गया तो आठ यहां पर बस जाएगा असी आ जाएगा तो यहां पर क्या दे रेका आपको यहां पर दे रेका हैं दो एक्स बराबर असी हैं दो एक्स बराबर असी हैं तो बता एक् भाग दे देंगे असी में दो कबाग कितनी बार जाएगा चालिस बार जाएगा तो यह एक्स का माना आया एक्स क्या थी दूसरी सिंख्या क्या हो जाएगी दूसरी सिंख्या तो जाएगी दूसरी सिंख्या बराबर हो जाएगी हमारी एक्स दूसरी सिंख्य क्या हो जाएगी इसमें एक्स हो जाएगी तो दूसरी सिंख्य को हम लिख लेंगे आपर दूसरी सिंख्या बराबर एक्स एक मिनद इसको वापस कर लिए तो दूसरी सिंख्या हम क्या लिखेंगे दूसरी सिंख्या दूसरी सिंख्या लिखेंगे हम इ जाएगी क्योंकि दूसरी को अपने एक्स प्लस 15 मना दूसरी को एक्स मना पहली को एक्स प्लस 15 मना तो यह हो जाएगी आपकी पहली संख्या X का मन 40 प्लस 15 15 में 40 जोड़ो कितने हो जाएगी यह 25 हो जाएगी कितना अंसर आएगा इसका 25 हो जाएगा यह दूनों संख्या आगए पहले संख्या 40 पहले संख्या 45 है दूसरी संख्या आपकी 40 है देखो 15 जदा है नहीं 40 से 55 पंदरा जदा है इस प्रकार से इसका उतर भी आप मिलान कर सकते हैं अगला प्रस्न देखो आपके प्रस्न संख्या 21 प्रस्न संख्या 21 में क्या कह रहा है कि माल से लदावा एक ट्रक यातायत नेमों का पालन करते हुए कि 25 मिनट में 14 किलोमेटर चलता है तो यदि ट्रक वही चाल से चलता रहे तो पांस गंटे में कितनी दूरी तय करेगा यह आपको दूरी ग्याद करनी है यह कह रहा है कि 25 मिनट में अगर वो 14 किलोमेटर चलता है तो वो पांस गंटे में कितना किलोमेटर चल जाएगा तो पहले तो यह देखना है मिनट में हमें ज्याद करना है गंटे में हम क्या करेंगे इस गंटे को भी मिनट में बदल देंगे तो एक गंटे में कितने मिनट होते हैं एक गंटे में होते हैं साट मिनट एक गंटे में कितने होते हैं एक गंटा बराबर होते हैं साट मिनट तो हमें ज्याद करना है पांस पंशन्व गनटे का तो हम क्या करेंगे बराबर कर देगे यह करेंगे 6 इंटू 5 तो बराबर वेदेगा चैन सो मिनटे और क्वैंपने की तो मैं मिनत का घ्यात करना है तो यह याँ व्फ लगाए की यह दो विσιendorf पार रहना है चूंकि 25 मिनट में तै की दूरी कितनी है वहीं आपके 14 किलोमेटर यह लिखेंगे 25 मिनट में तै दूरी तै की गई दूरी वह कितनी है तै की की दूरी वह है अमारे पास में चौधा किलो मिटर अब आपको ज्याद करना है पहले एक मिनट का तो वो एक मिनट में कितनी दूरी तई करेगा तो एक मिनट में वो दूरी तई करेगा ये मैं वसे वसी लिख रहा हूँ वो आजाएगा आपका चौधा बटे 25 ठीक है इतने किलो मेंटर वो तई करेगा ये एक मिनिट का इतना है तो आपको कि स्याईन का ग्याद करना है त Easter लिए आप लिखेंगे आपने तय तbreak की दूरी अब हुअ थिंसो मिनट का मतलब वह पास घंटे तो वह ञ़ए आपका 30 की दूरी 14 बटे 25 एंटू लिखेंगे हम 300 अब हम क्या करेंगे यह पर 25 के पाड़े से इस 300 को कार देंगे 25 हेकम 25 ठीके 5 एक बार जाएगा और 5 बसेंगे 50 हो जाएगे तो यह बारा बार कट जाएगा यह कितनी बार कटेगा यह इसको हम बारा बार कार देते हैं देखो 25 हेकम 25 पाँच बचेगा और फिर 50 हो जाएगे 25 दूनी 50 अगली सेंगे लिखेंगे हम 14 इंटू 12 चौदा को बारा से घुना कर लो बारा चुक 48 बार चुक 48 हासल के चार और बारा एकम बारा और चार 16 कितना किलोमेटर चलेगा वह 148 किलोमेटर यह पांच यह 300 मिनट के दो 300 मिनट बराबर पांच गंटे दोना एकी बात है तो 300 मिनट में ताइकी की दूरी बराबर पांच गंटे में ताइकी की दूरी कितने आएगी एक सो अड़ेसर किलोमेटर यह अपना आंसर हो जाएगा इस प्रकार से इस सवाल का उतर कितना आएगा आपके 1168 किलोमेटर देखो मैं 248 8 124 16 ठीग अगरा प्रसंदेखते हमें इसमें आपका अभी आपका बाग संख्या बारा से पत्चीस तक आपके बड़े सवाल आएंगे छेचे निमर के आपके इसमें सवाल आएंगे इसको भी हम यहाप आपके सोल कर लेंगे त AH undertaking ऑपकी पूरी AH OKTE लिभेदातमक परस्तनवाली इसमें आपको इसे पूरी AH करति का क्षे तरफ़ जुक्त करना है पूरी AH करती का क्षे तरफल ज्याद करने के लिए आपको इसे को AH करती में बाहर देना है आ करती 1-2-3-4 ऊकरती इसमें दो तो त्रीबूस बन रहे और दो समलम चत्रबूस बन रहे तो आपको त्रीबूस का शित्रफल ग्याद करना है दो और दो समलम चत्रबूस का शित्रफल ग्याद करके बाद में चारा को जोड़ेंगे तो पूरी आकर्टी का शित्रफल आ जाएगा तो वो अब इसम हम करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इस आकरती का एक का क्षेतर फल जाद कर लेंगे ठीकि आकरती एक का क्षेतर फल जाद करेंगे यह रही आकरती एक यह आकरती एक क्षेतर फल यह लिख लेते हम आकरती एक का क्षेतर फल तो आकरती एक का क्षेतर फल इसमें जाद क है कि आखर्ति एक है शेत्र फल्ट कि 1 अवक्त शेत्रफल को सूत्रकिया लगाए जाए dois हैं च्रोंतर वह समलें चत्र पूज को सुतर होता है एक बता दो कि एक बचाघू इनटू समांतर बुजाओं का योग यह समांतर बुजा होती ही है ये वाली बुजा ये वाली बुजा हो का योग एंकी ए प्लस भी इंटू उनके बीच की दूरी इसको हम हैं से लिखते हैं यह वाली दूरी कितनी है जिरो से पचास तक पचास हो जाएगी तो इसको इसका मार हम यहां पर लिख लेंगे एक बटरा दो इंटू एक कमान तीस से बी कमान पचास है एक कमान तीस से बी कमान पचास है तो यह हो जाएगा आपका तीस प्लस पचास इंटू मुचाए कितनी है यह दूरी इन दोनों के बीश की दूरी जीरो से पचास तो पचास ही हो जाएगी 20 इसको इतना जिए गए हैंपे 50 आजएगा कैमा को किया करना है कि इस कोस्त या को azim करना है एक बटर- दो इंटू यह 350 कितने हो जाएंगी 80 80 को गुना करना है फिर वापस पचाससे दो कि पारा से 80 को का आज देंगे 40 बार दो कि पारा से 8040 बार करेंगे इंटू 50 करेंगे ये कितना जाएगा 5.20 ये आ गया आपके 2000 मिटर स्कुएर तो ये तो है आपके आकरती एक का क्षेतरफल आकरती एक का क्षेतरफल आ गया इसी प्रकार से आपको आकरती दो का क्षेतरफल भी जाद करना है आकरती दो में भी सेम आकरती है तो ये भी समलम च याद करने के लिए टोटल कितनी है जीरो से लगा के सो तक ये टोटल जीरो से लगा के सो तक है इसमें से पचास को कम कर देंगे तो बताओ ये टोटल सो है इसमें से ये पचास कम कर देंगे तो उपर कितना बचेगा पचास ही बचेगा तो इसकी दूरी कितनी आ जाएगी प तो यहां हम लिखते हैं यहां पर आकर्थी दो काक्षित्रफल का सुत्र लगाएंगे आकर्थी दो क्या है समलम चत्र बोजें तो सेम सुत्र होगा वही जो उपने उपर लगाया एक बट्रा दो इंटू समांतर बुजाओं का योग ए प्लस बी इंटू उनके भीच की दूर पचास है और बी कमान भी 50 हैं तो यह रहेगा आपका 50 प्लस 50 और इंके 20 की दूरी कितनी है टोटल सो है सो में से 50 को माइनस कर देंगे तो या सो में से 50 को माइनस करके currently में लिख रहा हूं यहाँप पचास के स्चाहे है यह वाला यह टो प्टल सोए इसमें से हमनी 50 को माइनस कर दिया तो यह उपर कितना बज गिया पर 50 बज जाएगा तो यह हमने किया यह पर यह निए डारेक्टी लिख लिए इसमें 50 अब हम क्या करेंगे इसमें जोड कर लेंगे पहले एक बटादो इन्टु 4050 कितने हो जाएंगे 100 हो जाएंगे इन्टू 50 तो यह नो के बारत से काट दो 100 को 50 बार कर जाएगा यह तो इस लो के बार से 100 को कटा 50 बार और पजा वापस उपर हम पर वैसे ही हैं तो 50 एंटू 50 करेंगे तो कितना उतर आजाएगा 505tve ठीक मीटर स्कॉयर यह किसका आया ऐाक्षातरफल आकर्टी नंबर 2 का अब हम क्या करेंगे采 आकर्ती आकर्टी यह रिके तीन आकर्ती यहوبले serait याकर्ती नंबर आकरती तीन आकरती तीन का शेत्रफल आकरती तीन का शेत्रफल यह लिख लेते हैं आकरती तीन का नाम सुत्र लिखो इसमें बोह जाएगा आपका एक बटरा दो इंटू आदार इंटू उचाई यह त्रिबूस का शेत्रफल का सुत्र होता है एक बटरा दो इंटू आदार उचाईों अब देखो हादार पार्त हो जाएगा ये उसुटार हो चालिस और ये यूचएक्टॉ हो जाएगे तो यह ऊचाइए याद करने के लिए टॉटल double मिस को हैं सो में से 70 को गटा देंगे चैना यह तक सत्तर से 10 में इस 소neyत 20 बचे गा तो यहां आजाएगा आपका कि इम बक्रादब 2 इंटू आधार कितना लिखेंगे आधार तुह 40 यह वाला 10 चाली देर का में यह वाला जी चालिस है और यह हमारा सो है टोटल शतर यहां तक है तो यह बचवा कितना है यह हो जाएगा आपका 30 है तो यह हमका 30 हो जाएगा यहां लिख लेंगे हमादार 40 इंटू उचाई कितने हो जाएगी 30 हो जाएगी दो के पारड़े से 20 30 को काटेंगे 20 बार और 30 वसक वसक आजाएगा तो यह कितना आजाएगा अपना तेके 20 और इंटू 30 करेंगी तो दो तीया 6 तो यहा जाएगा आपका 600 मीटर स्कॉर यह आपके आकरती 3 कश्यत्रफल आ गया इसी प्रकार से आपको आकरती 4 कश्यत्रफल भी जाद कर लेना है आकरती 4 कश्यत्रफल यहां लिखते हैं आकरती 4 कश्यत्रफल यहां लिखते हैं आकरती 4 कश्यत्रफल आकरती 4 कश्यत्रफल आकरती 4 कश्यत्रफल अगर आपको गनीज समझ में आ रही हो तो आप चैनल को सबस्क्राइब कर लेना ताकि आपके जो कोई भी सवाल है जो समझ तक आपके जो पूरी गारंटी अच्छे नंबर आपके गणी तरविग्यान में आएंगे मैं आपके पूरी तयारी करोंगा तो यह जाएगा आपका एक बटर दो इंटू वही शुत्र सेम आदार इंटू उचाई वाला आदार कितना लिखोगे आदार लिखेंगे हम इसका 40 तक 70 की उचे हो जाएगी तो यह जाएगा आपका एक बटर दो इंटू आदार ते मौणा चालीस और उचे हो जाएगी सत्तर तो एक बटर दो इंटू आदार में इस दो का बाग दे दो इसमें 20 बार चला जाएगा 40 में दो का बाग इंटू 70 करेंगे दो साती 1400 यह एक एक जिरू दोनों का लग जाएगा दो और साथ को गुणाई तो 1400 200 M2 यह यह एक आक nos इक एलिए आकृति को आपको यहां पर जोड़ करना ही तो पूरी आकरती 1000 आ जाएगा तो हम यहां पर लिख लाते हैं पूरी आक लेते महीं पर लाती के अपान करती 30 impair 3 की यह एंट्क जाएगा में पूरी आकरती पूरी आकरती A, B, C, D, E का शत्रफल का शत्रफल बराबर हम क्या लिखेंगे आकरती एक का शत्रफल आकरती एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार का शत्रफल लिख लेंगे इन सभी का शत्रफल लिख लेंगे तो हमने जाद करें सभी का आकरती एक शत्रफल कितना है था आकरती एक शत्रफल है हमारे पास में दो हजार यहां पर हम लिखेंगे इसको 2000 प्लस आकरती 2 का कितना आए था 2500 इसको हम लिख लेंगे आपे 2500 थोड़ा सा बड़ा लिख लेता है इसको 2000 प्लस 2500 यहनकी 2500 प्लस आकरती 3 में है आपका 600 और प्लस आकरती 4 में है 1400 इन सभी कॉम्या पे जोड करेंगे तो यह हो जाएगा 2500 और 2000 यह जोड़ेंगे तो कितना आएगा आपका यह हो जाएगा आपका 4500 और इधर हो जाएगा आपका 6 और 4 यहनकी 2000 यह हो जाएगे 2000 यह 2000 यह 4000 4000 और यह 2000 6500 इसका उत्तर आजाएगा 6500 मीटर स्कॉयर अपना अंसर होगा कैसा लगा यह वीडियो देखना आप आगे और प्रस्न कर रहे हैं अभी तो हम लेकिन कमेंट करके ज़रू बताना कि इस प्रकार से आपको गने समझ में आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं और यह जो दे रहे हैं आपको विकर्णों का आपको ख्षत्रफल दे रहे हैं एक विकर्ण की लंबाई दे रहे हैं और इसके दूसरे विकर्ण की लंबाई आपको ग्याद करनी है तो ये भी हम ग्याद कर लएते हैं इसके अथ्वा में आएगा ये तो यह वाला भी हम इसमें आप tutte कर के बता देते हैं देखो इसमें है को सम्छा साम्फ Creator का शेतरफल दे रखा है एक विकन के लंबाई 15 15 Fr थी सेंट्यमेटर तो दूसरे विकन की लंभाई ग्याद करनी है तो समचितर भूज का थो ऑग्ष्यत्र होता है एक बटा दो इंटो विकनों का गुनेवर्ण फर यह सम्चत्थर भूज काख शित्र फर होता है तो वह 1994 को क्षेत्र फर जो स्वाल में जैसा धे रखा था लिख लिया एक विकन की लंबाई देर की एक विकन को हम ए लिख लिया 30 संटिमेटर विकन भी यह अनकी हमको ग्याद करना है दो विकन होते हैं और दोनों की गुनन फल करके आंपर देर रखा है तो यह सुत लिखा एक बटा दो इंटो गुनन फल विकनों का गुनन फल एंट बराबर में 240 बी का मान याद करने के लिए इस दो को दो के बार से इस तीस को कार देंगे 15 बार तो यह आजाएगा 15 इंटू B बराबर 240 तो बी का मान याद करना है तो इसे 240 में 15 का बाग देंगे 204 बाटे 15 फिर 15 के पाट से कटेंगे ठीकर तो इसको कार लो पहले ütfen चोटी संखेसे का लो पांस के पार से काट को यह पंडरा कटे का तीन बार और उपड़ फके बार से 24 कटे 18 तो सेंटीमेटर ही तो सेंटीमेटर को मैं छि sırथ लेंगे फिर आपको बाताना है कि कौन सा विकन बढ़ा है हुआ इप कौनसा विकृण है तो विकन ए हमारा अधीक कितना अधीक है तो वो अधीक घ्याद करने के लिए हम क्या करेंगpek इस ए मैंसे बी को गटा लेंगे ए मैंस भी यहनि कि आपको करना क्या है तीस में से इस सोला को गटा लेना है तो 14 सेंटीमेटर वो अधीक है इसी प्रकार से इसका अथवाला स्वाल है एक बेलन की आपको उचाही देर जात करनी है आईतन दे रखा है आपको और उसका अधार का बाड़ के करना है तो इसमें उन्मने बेलन का इतन का सुट लगाया ठीक है यह पई यार स्कुएर यह हमको दे रखा है एक पोइंट पांस चार सवाल हमें दे रखा यह वहला और और कमान गयात करने के लिए हम क्या करेंगे पहले सेंटीमेटर में व्यास इसको मिटर में बतला है तो सो का भाग दे दीओ ईष्में तो है है तो इतो है आर cm1 आप हम्को एच सवायद करना है। तो हम क्या करें गयों कि interrupting का सुट लगाएंगे इसमें पाई आर स्क्वायर एच इसमें पाय कामां लिखेंगे 22rios referring % एक पॉइंट करना है तो इस पॉइंट को फटाएंगे नीचे दस लिकेंगे इस वड़ी साथ से यह वाला साथ कट जाएगा और फिर इसको वह करेंगे तो यह बट्टे में इसका भी पॉइंट हटा के दो जिरो लिख लेंगे देखों बड़ाबर से इधर यह दो सो कर जाएगा और ये 22 7 times h बराबर 594 है तो ये 22 7 करेंके तो कितना आएगा ये आजाएगा आपका 655 h बराबर ने है 154 JOHN H 154 H बराबर में है 154 तो H बराबर कितना आएगा H बराबर आजाएगा आपका 154 बटे 154 बराबर 1 मीटर तो उसकी उंचाई कितनी आजाएगी 1 मीटर आजाएगी इसी प्रकार से अगला सवाल आपका ये 23 स्वा है इस 23 स्वाल में आपको क्या करना है इसमें गुननखन करना है तो पहला लेकर देखते हैं किसी 2 के गुननखन करने इसमें से आपको इसे भी कर लेना तो पहला जो देरका आपके इस प्रकार देरका हैं ये 4P स्कॉयर माइनस 9P स्कॉयर है ना 2P का whole square minus 9Q square को लिख सकते हैं 9 का square यंगी 9 जो 3 का square होता है 3Q का whole square फिर एक सुत्र बनता है हमारा सुत्र क्या होता है A square minus B square वाला A square minus B square इसको हम क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं A plus B और A minus B लिख सकते हैं A का मान इसमें 2P है तो इसको हम लिख लेंगे हैं आपर 2P plus 3Q और एक बार लिखेंगे हम इसमे 2P minus 3Q यह हमारा इसमें आंसर आजाएगा यही इतना उत्तर है इसी परकार से इसका हम सवाल नंबर 3 करते है सवाल नंबर 3 क्या है इसका पहले का तीसरा कि X square plus 6X इसको हम लिख लेते हैं वापस यहां पे यह हो जाएगा हमारा X square plus 6X plus 8 इसके गुलनखन करने तो 6 के टुकड़े इससे करने बनला 8 के टुकड़े इससे करने जिनको जोड़ा है गड़ाएं तो 6 आजाएं तो 4 दूनी 8 हो जाएगा 4 दूनी 6 हो जाएगा इसमें क्या करेंगे हम इससे 6 को लिखेंगे 4 प्लस 2 तो यह हो जाएगा अपना अगली स्टेप में X square plus 4X plus 2X plus 8 common निकालेंगे इसमें से X common निकलेगा तो यहां पे X plus 4 बचेगा इधर यहां पे 2 common निकलेंगे तो plus के 2 common निकाले तो X plus 4 यहां पे common बस जाएगा जो दो बार common निकले इसको एक बार लिख लो तो X plus 4 एक बार लिखेंगे X plus 4 और यह जो बाहर common निकाले इसको को एक कोश्टक में बंद कर जाएगे X plus 2 को यह अपने answer आजाएगे इसी प्रकार से एक और में बता देता हूँ तीन में से कोई 2 कर लेंगे ना B की गाद 4 इसको हम solve करते हैं तो इसको हम क्या square में लिखेंगे पहले तो A का square और उसकी गाद वापस 2 माइनस B का square और उसकी गाद वापस 2 यह हो गया अब यह मारा सुत्र यह मारा सवाल पहले कि तरह आगे इस सुत्र कि तरह A square minus B square इसको लिखेंगे A plus B और A minus B तो इसको A plus B लिखेंगे पहले तो A plus B का मतलब इसमें लिखेंगे A square plus B square यह A का मान है और B का मान क्या है हमारे पास में वो है A का मान तो हमारे पास में A square और B का मान है B square तो एक बार plus करेंगे A square plus B square हो जाएगा मैनस करेंगे तो a square minus b square हो जाएगा वापस इसको तम वैसाग्व जाएब छोड़ देंगे लिखेंगे ये वापस एक उसुत्र बन जाएगा वापस रिखेंगे आपधी सोल किया क्या था वैसाग्व जाए ये अब a square minus b square इसकी जिखा a plus b और a minus b लिखेंगे तो ये आजएग अमबर 24 सवाल नमबर 24 में आपको रसना करनी पड़ेगी तो इसमें आपको परकार पेंसिल की साहइते से समझना पढ़ेगा इसको भी मैं नहीं समझ़ सकता हूं अभी अमैदी इसका अगला देख लेते हैं यह रहा आपका प靚ी सवा स्वाल इसमें आपको एग्राफ बनाना है ग्राफ बनाने के लिए कुछ नहीं करना है एक तरफ आपको यह संक्या लिख लेनी है और दूसरी तरफ आपको यह दूसरी वाले संक्या लिख लेनी है एक तरफ हम जमादन लिखेंगे एक तरफ सदरन ब्याज लिखेंगे जैसे यह ग्र और फिर बराबर दुरी पे हम वो ihan लैने जो कीश त written रङिए उसमें बराबर दुरी पे हम यह बत महनें कर लेंगे तो यहां आजाएगा आपका 1000 फिर यहां आजाएगा 2000 और इसको हम थोड़ा सा दूर-दूर बना लेतु हैं यहाँ जाएगा आपका यह तो यहाँ आपका मूल दन है क्या है यह मूल दन जो प्रस्न हमें ल Только मूल दन है हो नहीं र उच्गे हैं यहाँ पह लेंगे रुपईयों में ठीक है रुपईयों में और इसी प्रकार से हम यहां पर जो इस वाली साइड में हम क्या करेंगे ब्याज लिखेंगे ब्याज कितना कहां से सुरू हो रहा है असी से लगाके चारसो तो यह आठ का पारा बना जेहां पर आठ का पारा बना लेंगे इदर आ जा तोनरा तो एक्सासार आजएगा फिर यहां पर नगा पिनदोCol historically के बाद में यहां जाएगा आपका हुआ थिनसो भीस तिनसो भीस आट चोग वद्टीस फिर आट नूपगे चाले स ow फी यह जाएगा चार झाना कर्स से इस परकार से यह पूरा ग्राफ आपकोस प्रकार से बना लेना है अब हमेरह के देख नहाguru यह सो 1-2-1辈 lays até ओका ही ऐस है ची रुप्आ तो यहां पर आपको लिख़ाना है इस्यteenth , 2,000 में कितना है तो 1,6oren , यहां प्यार जाएगा आपका 1,6oren , 3,000 पे कितना है तो 3,000 का जना जो उप्याज है वह आर इसे मारे पास में बैस essentially 7 OC ही 240 रुप्य यह 240 रुप्य चारसार चार जार रुप्य चार जार के आजivas रौपने में बा canopy 320 रुप्य और 5000 टो ब्याज पूको देंए रखा यह देख लइदे इसको पांच जार का 400 रुपई तो यह हो जाएगा अपना 5000 का 400 रुपम ठीक है इस प्रकार से इसको यहार पर एक सीधी लाइन बनेगी यह ग्राप खेचेंगे इसके तो यह हमको सीधी लाइन प्राप्त होगी इन सभी को मिलाएंगे तो एक सीधी लाइन प्राप्त होगी यह अपना है जो ग्राप आजाएगा यह छे नमबर आपके मिल जाएंगे बिल्कुल आसान है यह ग्राब खिंचना और यहां पर आपको पैमाना लिख लेना है यहां पर आपको एक पैमाना लिख लेना है पैमाना यहां पर पैमाना पहले लिखेंगे एक्स अक्स पर एक्स अक्स पर क्या लिया एक बड़ा खाना एक बड़ा खाना एक बड़ा खाना प्रकाद हमने एक एक घाजर का ग्यारा तो यह लिखेंगे हम एक घाजार रुप choreography एक बढ़ा judging ऐसे फिर कार से वाई अस्पर आपको पर आपको यहे जो आपवा और ले लेना हैं군 पूरा सवाल करना है और यह जो पूरा पीडिये बनी इसकी मैं आपको वार्टसप ग्रूप में जो डाल दूँगा आप वर्टसप ग्रूप को जोइन के लेना सबी सवाल जो आपको मिल जाएंगे वहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करें आपने दोस्तों के साथ में वीडि सब्सक्राइब करें नहीं आती उनको आप चैनल के साथ जोड़ेंगे ताकि उनको भी गणित अच्छी प्रकार से समझ में आ जाए तो मैं इसकी पीडिये आपको शेयर कर दूँगा वार्टसप ग्रूप में वार्टसप ग्रूप प्र पूरी शेयर करके बता दूँगा पूरा जो पेपरे में आपको सॉल करणा दिया है बाकी के पेपर भी में शॉल कर रखे हैं और भी में सॉल कर दूब आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में तब तक जय हिंद जय भारत ठीक है अगले वीडियो में आप ज़रूर मिलेंगे चैनल को सब्सक्राइब करें ना सभी पेपर आपको मिल जाएंगे और वर्ट्सप गुरूप का जो नमबर है उसमें आप जोइन हो जाना मिलते आपको अगले वीडियो में तब तक जय हिंद जय भारत और आप ये वीडियो कौन से जिल्ले से देख रहे हैं ये भी आप कमेंट करके बता देना देखें ये आप वीडियो कौन से जिल्ले से देख रहे हो ठीक है तो मिलते आपको अगले वीडियो में